हे गाइस, आप सब लोग का स्वागत है हमारे channel exam cracker with AV में। आज जो हम लोग बात करने वाले हैं आपका accounting and finance. Accounting and finance जो कि आपका अलग सब्जेक्ट एक हो जाता है JAIIB का। अभी तक तो legal and regulatory aspects of banking का एमसीक्यू चल रहा था, तो काफ़ी डिसाइड करने, बहुत ही ज़्यादा सोचने के बाद मैंने सोचा कि कुछ चालू किया जाए अकाउंट्स के लिए। तो यहाँ पे हम लोग देखेंगे कि किस टाइप के न्यूमेरिकल्स आते हैं और क्या फॉर्मूला आपको याद रखना है बस, ठीक है। एकदम पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे, ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे। देखिए, पहला चैप्टर जो है अकाउंट्स का वो है आपका calculation of interest and annuities. Interest में आपका ये होता है कि मान के चले कोई भी कि, कोई किसी को आप लोग लोन देते हैं तो वो रिपेमेंट करेगा, तो रिपेमेंट जितना का लोन दिए हैं, मान के चले दस, दस रुपये का लोन दिए तो क्या वो दस रुपये वापस करेगा? नहीं, दस रुपये पे थोड़ा सा इंटरेस्ट जोड़ के उसको वापस करना पड़ेगा, क्योंकि वो कुछ टर्म के लिए, कुछ टाइम के लिए लिया है, और वो इंटरेस्ट ही तो बैंक या फिर किसी भी इंस्टीट्यूशन का, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन का क्या है, वो प्रॉफिट है। वो टर्म में जो इंटरेस्ट एक्स्ट्रा दे रहा है वही तो फ़ायदा है। अगर दस रुपये का दस रुपये वापस आएगा तो बैंक को फ़ायदा ही नहीं होगा। तो ये चीज़ निकालने के लिए हम लोग इंटरेस्ट पढ़ते हैं, ठीक है। एन्युटी की बात करें तो एन्युटी क्या होता है आपका, एक मंथली पी मंथली रिपेमेंट जो होता है उसके ऊपर दो चीज़ होता है, एक होता है ऑर्डिनरी एन्युटी, एक होता है आपका एन्युटी ड्यू। चलिए एन्युटी हम लोग जो है उसको लेटर ऑन डिस्कस करते हैं। सबसे पहले इंटरेस्ट को निपटाते हैं, ठीक है। इंटरेस्ट का कॉन्सेप्ट तो आप लोग बहुत ही इंपॉर्टेंट, आप लोग को ईजीली पता होगा क्योंकि ये पढ़ के ही है आप लोग। इंटरेस्ट में दो कॉन्सेप्ट इंपॉर्टेंट है, एक होता है सिंपल इंटरेस्ट, एक होता है कंपाउंड इंटरेस्ट। सिंपल इंटरेस्ट वो होता है जिसमें आप लोग का इंटरेस्ट फिक्स रहता है हर महीने में, लेकिन कंपाउंड इंटरेस्ट वो होता है कि हर महीने में आपका जो नेक्स्ट इंटरेस्ट है उस पर इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट, मतलब ये इस पे जो इंटरेस्ट लग रहा है उस पर भी इंटरेस्ट लगेगा। तो इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट लगने को बोलते हैं कंपाउंड इंटरेस्ट, ठीक है। और सिंपल इंटरेस्ट बोलते हैं सिर्फ एक बार आपका फिक्स इंटरेस्ट जितना लगता है उतना ही लगना है, ठीक है। क्वेश्चन से समझेंगे इस चीज़ को। Mohan invested five thousand in mutual fund with interest rate of four point eight percent. How much interest would he earn after two years? Five thousand क्या हो गया, प्रिंसिपल हो गया, फोर पॉइंट एट क्या हो गया, रेट ऑफ इंटरेस्ट हो गया, टू ईयर्स क्या हो गया, टाइम हो गया। तीनों को मल्टीप्लाई करना है, डिवाइडेड बाई हंड्रेड कर देना है, आपका क्या निकल जाएगा, सिंपल इंटरेस्ट निकल जाएगा, ठीक है। कितना निकल जाएगा सिंपल इंटरेस्ट, आप लोग का तीनों को मल्टीप्लाई करोगे, डिवाइडेड बाई हंड्रेड करोगे तो आपका फोर एटी सिंपल इंटरेस्ट निकलेगा। और हम लोग को पता कैसे चला कि ये सिंपल इंटरेस्ट पूछ रहा है, यहाँ पे क्वेश्चन देखिए, how much interest would he earn after two years. कहीं पे भी कंपाउंडेड एनुअली लिखा है क्या? नहीं लिखा है। अगर कंपाउंडेड एनुअली नहीं कहीं लिखा है तो आप उसको हंड्रेड परसेंट डिफ़ॉल्ट में सिंपल इंटरेस्ट मान लीजिए। लेकिन अगर क्वेश्चन में कंपाउंडेड एनुअली लिखा है तो that is compound interest question. और कंपाउंड इंटरेस्ट क्वेश्चन को सॉल्व कैसे करना है? कंपाउंड इंटरेस्ट का अमाउंट का फॉर्मूला होता है P into one plus R by hundred to the power N. P आपको पता है फाइव थाउजेंड, आर आपको पता है फोर पॉइंट एट हंड्रेड आपको नंबर है, और एन जो है total number of years that is two. ये अमाउंट है, ये इंटरेस्ट नहीं है। अमाउंट में से हम लोग प्रिंसिपल को माइनस करते हैं तब जाके सम कंपाउंड इंटरेस्ट निकलेगा। तो सबसे पहले तो अमाउंट निकलेगा आपका P into one plus R by hundred to the power N, उसके बाद उसमें से principal that is five thousand को माइनस करोगे तो वो निकलेगा कंपाउंड इंटरेस्ट। तो ये कंपाउंड इंटरेस्ट का फॉर्मूला है। कुछ इंपॉर्टेंट मतलब आप लोग चिंता ही नहीं करना है। पी में फाइव थाउजेंड लगाओ, आर में फोर पॉइंट एट, एन में टू, तो आपका क्या निकलेगा? अमाउंट निकलेगा। उसमें से प्रिंसिपल को माइनस कर दोगे तो क्या मिल जाएगा? कंपाउंड इंटरेस्ट। ये हो गया आपका इंटरेस्ट का, ठीक है। इंटरेस्ट में अब आप लोग का दो चीज़, दो टाइप का इंटरेस्ट होता है, फिक्स्ड, फ्लोटिंग। फिक्स्ड क्या होता है, मान के चले मार्केट ऊपर नीचे चल रहा है तो उसके हिसाब से अगर इंटरेस्ट आपका ऊपर नीचे हो रहा है, अगर आप लोग एट परसेंट में लोन लिए थे, मार्केट ऊपर गया उसका इंटरेस्ट चेंज हुआ, नीचे गया इंटरेस्ट चेंज हुआ, ट्रेंड चेंज होते जा रहा है, तो उसको बोलेंगे फ्लोटिंग। एज पर मार्केट अगर रेट चेंज हो रहा है that is floating. लेकिन मार्केट चेंज हो रहा है लेकिन रेट आपका एट परसेंट ही है, उसको बोलते हैं फिक्स्ड रेट, उसको बोलते हैं फिक्स्ड। आजकल फ्लोटिंग ही चलता है, फिक्स्ड आप लोग का पूरी तरह बंद हो गया क्योंकि मार्केट का फ्लक्चुएशन बहुत है, ठीक है, फ्लक्चुएशन बहुत है इसलिए फ्लोटिंग ही चलता है, है ना। ऐसा नहीं कर सकते कि रेपो रेट आप अभी रेपो रेट पे चेंज हो गया तो रेपो रेट जैसे ही चेंज होगा तो आपका फ्लोटिंग रेट के हिसाब से आपका जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट भी चेंज होते जाएगा, है ना। तो फ्लोटिंग रेट का मीनिंग आपको समझ में आ गया होगा। अगला टॉपिक जो इंपॉर्टेंट है that is front end and back end interest. Simple सी बात करूँ, फ्रंट एंड में एक याद रखो, बिल डिस्काउंट। फ्रंट एंड में क्या होता है, आपका मान के चलिए सौ रुपये का लोन है, सौ रुपये का लोन है, उसमें दस रुपये का इंटरेस्ट है, तो बैंक, बैंक या कोई भी इंस्टीट्यूशन क्या करेगा, वो आपको नब्बे रुपये देगा और आपसे सौ रुपये ले लेगा। वो आपको नब्बे रुपये दिया और आपसे सौ रुपये ले लिया, तो बैंक को फ़ायदा ही तो हुआ ना, बैंक को फ़ायदा ही हुआ। उसको बोलते हैं हम लोग इंटरेस्ट को माइनस करके फाइनल में आपका वो टोटल अमाउंट ले रहा है, उसको बिल डिस्काउंट जैसे आप मान के चले फ्रंट, फ्रंट एंड इंटरेस्ट में आपका ये कॉन्सेप्ट है। बैक एंड इंटरेस्ट में क्या है, बैंक आपको लोन दिया हंड्रेड का, आप उसको वापस किए हंड्रेड टेन, इसमें भी बैंक को फ़ायदा हो रहा है, लेकिन बैंक पूरा का पूरा अमाउंट उसको दे रहा है और उससे दस परसेंट एक्स्ट्रा ले रहा है। लेकिन वही फ्रंट एंड में क्या होता है, वो पहले ही इंटरेस्ट को कम कर देता है। देखिए इसमें क्या लिखा है, अम, ठीक है, इसमें देखने का ज़रूरत नहीं है, आपको समझ में आ गया होगा इस चीज़ को, है ना, इसका फंडा समझ में आ गया। फ्रंट एंड आप लोग एक चीज़ याद रखिए, बिल डिस्काउंट बहुत इंपॉर्टेंट और बहुत ही अच्छा एग्जांपल है। और बैक एंड में टर्म लोन जो कि आप लोग का नॉर्मली लोन में यूज़ होता है, ठीक है, ये हो गया आपका कंप्लीट। अगला है एन्यूटीज़। एन्यूटीज़ की बात किया जाए तो रेगुलर पीरियड्स, रेगुलर पीरियड्स में रेगुलर मंथ्स में आप पेमेंट करते हैं वो आपका एन्यूटी कहलाता है। At some point on your life you may have to had to make a series of fixed payments over a period of time such as rent or car payments, or have received a series of payments over a period of time such as bond coupons is called annuities. कुछ नहीं है, आपका रेगुलर पेमेंट्स है या रेगुलर पेमेंट रिसीव्ड हो रहा है या रेगुलर पेमेंट पे कर रहे हैं आप लोग, उसको हम लोग एन्यूटीज़ बोलते हैं और कुछ भी ज़्यादा बड़ा कॉन्सेप्ट नहीं है। इसमें दो टाइप का एन्यूटी होता है, एक होता है ऑर्डिनरी एन्यूटी, एक होता है एन्यूटी ड्यू। देखो एंड ऑफ ईच पीरियड, मान के चलिए मार्च है, अप्रैल है, मार्च थर्टी वन को पे हो रहा है या रिसीव हो रहा है, पैसा रिसीव हो रहा है या पे हो रहा है, दोनों एन्यूटी है, या पे हो रहा है या रिसीव हो रहा है, जो भी हो रहा है मार्च थर्टी वन को हो रहा है, अप्रैल थर्टी को हो रहा है, मई थर्टी वन को हो रहा है, मतलब मंथ के एंड में हो रहा है, that is called ordinary annuity. Annuity due क्या होता है, मार्च वन, अप्रैल वन, मई वन, मतलब मंथ के स्टार्ट में, बिगिनिंग ऑफ ईच पीरियड, या तो रिसीव हो रहा है या तो पे कर रहे हैं, दोनों में से कुछ भी, ठीक है। आप लोग रेंट क्या करते हैं, पे करते हैं। इंटरेस्ट क्या होता है, ये आपको रिसीव होता है, इंटरेस्ट आपको रिसीव होता है, फिक्स्ड, फिक्स अगर अमाउंट करते हैं आप लोग, फिक्स डिपॉजिट करते हैं, ठीक है, फिक्स डिपॉजिट या आरडी करते हैं, जो भी करते हैं तो आपको इंटरेस्ट पे होता है ना, मंथली एम एम मंथली भी आता है उसका, है ना, जो भी है आपका स्कीम्स। तो एन्यूटी ड्यू में जो है आपका बिगिनिंग ऑफ ईच पीरियड में आपको होता है जो भी होता है, और ऑर्डिनरी एन्यूटी में एंड ऑफ ईच पीरियड में आपका जो भी होता है एक्शन वो एंड ऑफ ईच पीरियड में होता है, ठीक है। अब बात करते हैं हम लोग, ये बहुत इंपॉर्टेंट एक फॉर्मूला है, ठीक है। ये फॉर्मूला में आपका इसमें ये क्या चीज़ का फॉर्मूला है, एन्यूटी का future, future value and present value, इसको मैं बताना भूल गया आप लोग को। मान के चलिए आप लोग का सौ रुपये है, वो फ्यूचर में जो है एक सौ पचास हो रहा है, ठीक है। तो ये सौ रुपये जो है वो आपका प्रेजेंट वैल्यू है, एक सौ पचास हो रहा है, that is called future value. Simple है, प्रेजेंट वैल्यू आपका हंड्रेड है, फ्यूचर वैल्यू आपका वन, वन फिफ्टी। क्या है प्रेजेंट वैल्यू? प्रेजेंट वैल्यू आपका कोई भी चीज़ का है, आज वो कम है, आगे जाके इन्फ्लेशन बढ़ेगा तो उसका वैल्यू बढ़ेगा, ऑब्वियस ही बात है, तो वन फिफ्टी हो जाएगा। जो फ्यूचर में जो वैल्यू है वो फ्यूचर वैल्यू है। तो एन्यूटी ऑर्डिनरी एन्यूटी, हम लोग दो, हम लोग चार चीज़ पढ़ेंगे, और एक ऑर्डिनरी एन्यूटी और एन्यूटी ड्यू, दोनों में फ्यूचर वैल्यू का, फ्यूचर वैल्यू का एंड प्रेजेंट वैल्यू का न्यूमेरिकल कुछ भी आ सकता है।
Future value, present value, future value, present value for ordinary annuity and annuity due, ठीक है। अब बात करते हैं ऑर्डिनरी एन्युटी का फ्यूचर वैल्यू। एफ वी मतलब फ्यूचर वैल्यू, सी मतलब क्या होता है आपका जो भी अमाउंट आपका पे हो रहा है, जो भी मान के चलिए थाउजेंड जो है आप every end of the month आप किसी को दे रहे हो, पे कर रहे हो, ठीक है। और आई मतलब क्या है, इंटरेस्ट रेट है, ठीक है, आई आपका इंटरेस्ट रेट है। एन क्या है, number of payments, number of payments. मान के चलिए हज़ार रुपये आप पाँच बार महीने के एंड में, महीने के एंड की बात करें तो क्या हो जाएगा, ऑर्डिनरी एन्युटी। थाउजेंड रुपीज़ पाँच बार आप पे करेंगे, फाइव टाइम्स अगर पे करेंगे, पाँच बार पे करेंगे with the interest rate of five percent, तो उसमें आपको निकालना है ऑर्डिनरी एन्युटी का फ्यूचर वैल्यू। क्वेश्चन ये है। तो फॉर्मूला क्या है आपका, C that is five thousand, one thousand and I that is five, N that is five, ठीक है, फाइव परसेंट, ठीक है, फाइव परसेंट है, आई मतलब फाइव परसेंट, एन मतलब फाइव और सी मतलब थाउजेंड। तो thousand into one plus point zero five to the power five minus one by point zero five. तो इसको जैसे ही सॉल्व करेंगे आप लोग कैलकुलेटर में, कैलकुलेटर अलाउ होता है, तो आपका आंसर हो जाएगा five five two five point six three. एक तो हो गया ये, बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको स्टार मार्क कर लो, future value of ordinary annuity. अगला है present value of ordinary annuity, same है funda, thousand rupees, rate of interest five percent, time आपका एन फाइव ईयर्स, ठीक है, सारा चीज़ लगा देना है, बस फॉर्मूला चेंज हो गया प्रेजेंट वैल्यू के लिए। C into one plus R to the power N minus one divided by R into one plus R to the power N, ये फॉर्मूला में सब कुछ डालोगे तो आपका आंसर आ जाएगा आपके हाथ में। यहाँ पर क्या आंसर आ रहा है आप लोग देखेंगे इसको सॉल्व करने के बाद फोर थ्री टू नाइन। अब ये देखते हैं हम लोग, इससे पहले जो है इसका आंसर जो था वो आया था फाइव फाइव टू फाइव और यहाँ पे जो वैल्यू आया है फोर थ्री टू नाइन। ये डिफरेंस क्यों आया, दोनों में तो हज़ार की बात कर रहे हैं, क्यों ऐसा आ रहा है? जैसे मान के चलिए मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, ठीक है, हर महीने हज़ार रुपये आपका जो भी एक्शन हो रहा है हर महीने की एंडिंग में हो रहा है, ठीक है। प्रेजेंट वैल्यू इसका कम होगा, है कि नहीं? पाँच हज़ार आपको पे कर रहे हैं, पाँच हज़ार आपको मिल रहा है, तो उसका प्रेजेंट वैल्यू फ्यूचर में मिल रहा है। टोटल फ्यूचर में आपका मान के चले अभी फेब्रवरी है, फेब्रवरी है तो आज आप इसको अगर देखेंगे तो आज इसकी वैल्यू कितनी है, फोर थ्री टू नाइन, और वो आपको मिलेगा कितना टोटल फाइव थाउजेंड, इसलिए प्रेजेंट वैल्यू कम रहता है फाइव थाउजेंड से, ठीक है। और अगर फ्यूचर वैल्यू की बात किया जाए तो फ्यूचर वैल्यू आप पे कर रहे हैं और आपको आखिरी में आपको उस चीज़ को मिलेगा, तो ये फ्यूचर वैल्यू है, ठीक है। ये फ्यूचर वैल्यू कितना हो जाएगा फाइव फाइव टू फाइव, ये हो रहा है फाइव थाउजेंड से ज़्यादा। फ्यूचर वैल्यू कभी भी आपका टोटल जो भी है अमाउंट उससे ज़्यादा होगा, ठीक है, क्योंकि आप पे कर रहे हो और लास्ट में आपको उसके साथ इंटरेस्ट भी मिलता है। लेकिन प्रेजेंट वैल्यू में इंटरेस्ट कम हो जाएगा क्योंकि आप इंटरेस्ट उसमें जोड़ के टोटल जो है फाइव थाउजेंड बनेगा, है ना।
फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है। अगला है एन्युटी ड्यू। एन्युटी ड्यू का फॉर्मूला देखेंगे आप, सेम फॉर्मूला है, इंटू वन प्लस आर कर देंगे, सेम फॉर्मूला है, C into one plus R to the power N minus one by R, और आर ही है, आई, आई मतलब इंटरेस्ट है, या तो आर ले सकते हो आप लोग, इसको आर भी कर सकते हो, इंटू वन प्लस आर कर देना है और कुछ नहीं, फॉर्मूला कुछ चेंज नहीं है, फॉर्मूला सेम है, इंटू वन प्लस आर, और फिर आपका आंसर आ जाएगा। ये हो गया फ्यूचर वैल्यू। और प्रेजेंट वैल्यू का फॉर्मूला आप लोग देखेंगे तो प्रेजेंट वैल्यू का फॉर्मूला है ये, इसमें भी कुछ नहीं है, ये आपका कितना है, ये ऑर्डिनरी एन्युटी का है formula, into one plus R कर दोगे तो क्या निकल जाएगा, present value of annuity due निकल जाएगा। इसका भी आप लोग आंसर चेक कर सकते हैं, न्यूमेरिकल्स हैं सारे, ठीक है। एक क्वेश्चन आता है E M I. E M I क्या है, इक्वेटेड मंथली इंस्टॉलमेंट। दस लाख रुपए का लोन दिया गया आपको, इंटरेस्ट रेट इतना है, repayable in fifteen years. Fifteen years में कितने मंथ्स होते हैं, वन एटी मंथ्स होते हैं। टेन पॉइंट फाइव परसेंट को एनम में नहीं लेना है क्योंकि आपको अब इक्वेटेड मंथली इंस्टॉलमेंट निकालना है, तो ten point five by hundred into twelve करना है। बाई हंड्रेड क्यों, क्योंकि परसेंट है, बाई ट्वेल्व क्यों, क्योंकि एक साल में बारह महीने होते हैं। ये वैल्यू होगा आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट, ये वैल्यू होगा आपका टाइम, और आपका ये वैल्यू है जो दस लाख वो है प्रिंसिपल। अब आपको फॉर्मूला क्या है, P into R into one plus R to the power N by one plus R to the power N minus one. R क्या होगा ये, एन क्या होगा वन एटी, पी क्या होगा दस लाख, ठीक है। अगर इसको सॉल्व करोगे तो आपके पास आंसर आ जाएगा, ठीक है। अगला है आपका, हाँ, अब जो एन्युटी ड्यू की बात कर रहे थे हम लोग, एन्युटी ड्यू में जो है आपको पेमेंट मिलेगा, कितना मंथली मिलेगा, या आप मंथली आप पे, पे कर रहे हो, एन्यू या ऑर्डिनरी एन्युटी में भी मंथली पे कर रहे हो या मंथली मिल रहा है। लेकिन यहाँ इस क्वेश्चन में हम लोग क्या देख रहे हैं, आपको एक बंच में अमाउंट चाहिए, कितना, सेवनटीन थाउजेंड, कब, पाँच साल के बाद, कितने परसेंट में, बारह परसेंट में कंपाउंड मंथली सत्रह हज़ार आपको चाहिए, तो आपको कितना पे करना पड़ेगा, कितना पे करना पड़ेगा कि आपको हर महीने कितना पे करना पड़ेगा कि आपको एंड में सेवनटीन थाउजेंड मिल जाए, और रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना है, बारह परसेंट। कुछ नहीं है, आर डी टाइप का है, ठीक है। आर डी का अमाउंट पूछ रहा है कि आपको सत्रह हज़ार का आपको, आपको मैच्योरिटी कितना चाहिए, सत्रह हज़ार पाँच साल के बाद, और परसेंट चल रहा है बारह परसेंट, तो आपका पर मंथ कितना देना पड़ेगा, ठीक है। कुछ नहीं, यही क्वेश्चन है। फॉर्मूला आपका सिंपल सा है, F equal to A into one plus I to the power N minus one by I, ठीक है। एफ के है आपका future value that is seventeen thousand, seventeen thousand ही तो है फ्यूचर वैल्यू, आपको कितना चाहिए? सेवनटीन थाउजेंड ही तो चाहिए, ठीक है। आई कितना दिया हुआ है? बारह परसेंट। क्या बारह परसेंट को ले लेंगे? नहीं, बारह बाई हंड्रेड इंटू बारह करेंगे, क्योंकि मंथली टाइम, मंथली पीरियड निकाल रहे हो। जब भी मंथली की बात करें तो divided by hundred divided by twelve करना ज़रूरी है, और जैसे ही करोगे तो पॉइंट जीरो वन आ जाएगा I rate of interest. N कितना? सिक्सटी कहाँ से आ गया? सिक्सटी कैसे आया? फाइव ईयर्स, मतलब कितना? Five into twelve months, that is sixty months. ये हो गया सिक्सटी, ये मिल गया। और ये सारा चीज़ जब डालोगे तो आपको आ जाएगा टू हंड्रेड एट, मतलब two hundred eight point one six हर महीने अगर पे करोगे तो पाँच साल बाद बारह परसेंट के इंटरेस्ट के हिसाब से आपको सत्रह हज़ार आपके हाथ में आ जाएगा, अकाउंट में आ जाएगा। ये आर डी का फॉर्मूला टाइप से है ना। तो ये आपका कंप्लीट होता है chapter number one, chapter number one में, ठीक है। ये सारा न्यूमेरिकल्स हैं, इसको एक बार फिर से रिपीट कर लीजिएगा, और अगर कोई भी दिक्कत है वो फॉर्मूला को लिख लीजिए कहीं पे, फॉर्मूला को लिख लीजिए। फॉर्मूला का अगर लिस्ट चाहिए तो वो भी मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा अलग से, ठीक है। लास्ट में आपके एग्ज़ाम से एक हफ्ते पहले मैं आपको फार्मूला का एक लिस्ट का पीडीएफ प्रोवाइड कर दूंगा, ठीक है। उसके लिए आपको चिंता करने का बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। तो ये आप लोग के होता है चैप्टर नंबर वन कंप्लीट। तो अगर आप लोग को समझ में आया तो give a like to the video, okay. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।